वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
Hello everyone, welcome to studyforcivilservices backup channel. मेरा नाम सुमेधा ग्रैरी है और geography के सेशन में हमने लास्ट सेशन में रॉक्स के बारे में डिस्कस किया था। तीनों तरह के रॉक्स को हमने डिटेल में पढ़ लिया था, जो कि है आपके सेडिमेंट्री, इग्नियस और मेटामॉर्फिक। हमने बेसिक सारे के सारे इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल्स भी डिस्कस कर लिए थे, जो कि आपके क्वेश्चन में, क्वेश्चन पेपर में रेगुलरिटी से पूछे जाते हैं, क्योंकि ये जो चेंज होता है मेटामॉर्फिक का सेडिमेंट्री, सेडिमेंट्री में और फिर जो है इग्नियस का सेडिमेंट्री में, तो ये सारे जो चेंज के एग्जाम्पल्स हैं सारे के सारे मेजर इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल्स हैं। स्पेशली आपका जो मार्बल का है, क्वार्ट्जाइट का है, ग्रेनाइट का है, ठीक है, शिस्ट का है, सर्पेंटाइन का, ये सारे बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल्स हैं। इन सारों को हमने डिस्कस कर लिया था। आज हम सेशन स्टार्ट करेंगे नए चैप्टर से, और वो चैप्टर आपका एंडोजेनेटिक फोर्सेस, ठीक है। क्या है एंडोजेनेटिक फोर्सेस? अब क्या होता है, the forces which affect the crust of the earth, जो जितने भी फोर्स हमारे earthcrust को अफेक्ट करते हैं, ठीक है, अर्थ की जो सतह है, अर्थ का जो क्रस्ट है, वो जिन फोर्सेस से अफेक्ट होता है उन फोर्सेस को हम दो ब्रॉड कैटेगरीज में बेसिकली डिवाइड करते हैं। किस बेसिस पे? उनके ओरिजिन के बेसिस पे। जैसे वो ओरिजिनेट होते हैं वो फोर्सेस, उनके हिसाब से हम उन फोर्सेस को दो ब्रॉड कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं। कौन से कौन से? एंडोजेनेटिक फोर्सेस और एक्सोजेनेटिक फोर्सेस। तो एंडोजेनेटिक फोर्सेस या एक्सोजेनेटिक फोर्सेस कैसे फोर्सेस होते हैं? वो ऐसे फोर्स होते हैं जो हमारे earthcrust को क्या करते हैं, अफेक्ट करते हैं, ठीक है। और ये किस बेसिस पे डिवाइड होते हैं? अपने ओरिजिनेशन के बेसिस पे डिवाइडेड हैं, ठीक है। एंडोजेनेटिक फोर्सेस कौन कौन से हो गए आपके? डायस्ट्रोपिक फोर्स, वॉल्केनिक फोर्स जो होते हैं, जो वॉल्केनो के आने से जो फोर्स इरप्ट हमारे क्रस्ट पे पड़ता है उसको क्या बोलते हैं हम? एंडोजेनेटिक फोर्सेस, जैसे अर्थक्वेक हो गया एक्सेट्रा, ठीक है। ये क्या है? एंडोजेनेटिक फोर्स हैं, विच गिव राइज टू ये सेवरल वर्टिकल इरेगुलरिटीज को क्या करते हैं, आ, एक तरीके से इनका कंक्लूजन क्या होता है, give rise to several vertical irregularities. बहुत सारी इरेगुलरिटीज आपके जो है वर्टिकल, वर्टिकल बेसिस पे क्रस्ट पे आती है due to endogenetic forces. Exogenetic forces क्या है? वैसे फोर्सेस जो आते हैं किन की वजह से? फ्लोइंग वाटर की वजह से, सी वेव्स की वजह से आते हैं, ठीक है। फिर आपके, आ, कैस की वजह से आते हैं? अंडरग्राउंड वाटर की वजह से, ग्लेशियर्स की वजह से, विंड की वजह से। ऐसे फोर्सेस क्या होते हैं? एक्सोजेनेटिक फोर्सेस। और they try to remove these irregularities by the force of process of erosion, ठीक है। Try to remove these irregularities जो हमारे एंडोजेनेटिक की वजह से आते हैं, जैसे भी इरेगुलरिटीज हैं उनको किसके वजह से, कैसे रिमूव करते हैं? By the force of process of erosion, ठीक है। ये थे आपके बेसिक बेसिक एंडोजेनेटिक और एक्सोजेनेटिक फोर्सेस। अब आइसोस्टेसी क्या होता है? जो भी हमारा अर्थ, जैसे हमारा earthcrust है उसका कुछ अपस्टैंडिंग पार्ट है जो हमें दिखता है, लोअर लाइंग पार्ट है, तो इन दोनों स्टेट के बीच का जो बैलेंस होता है उसको हम क्या बोलते हैं? आइसोस्टेसी। क्या बोलते हैं? जो हमारे अपर अपस्टैंडिंग पार्ट का और लोअर लाइंग पार्ट का जो हमारा बैलेंस होता है उस बैलेंस को हम क्या बोलते हैं? आइसोस्टेसी। एग्जाम्पल है ये, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा ये जो हमारा अपर पार्ट है, ये, ये वाला हिस्सा और ये जो लोअर पार्ट है, इन दोनों के बीच का जो बैलेंस है इस बैलेंस को क्या बोला जाता है? आइसोस्टेसी बोला जाता है, ठीक है। अब the term isostasy was first used by the American geologist Dutton in the year 1889। 1889 में जो है डटन के द्वारा, जो कि एक अमेरिकन जियोलॉजिस्ट हैं, ये टर्म यानी आइसोस्टेसी का टर्म पहली बार यूज किया गया। According to Dutton the upstanding part of the earth must be compensated by the lighter rock material from beneath so that the crust crystal relief should remain in the mechanical instability. क्या डटन के अनुसार क्या है? जो अपस्टैंडिंग पार्ट है, जो ऊपर जो हमें पार्ट दिखता है, जो अपस्टैंडिंग पार्ट है ऑफ the earth, वो किसके द्वारा, जो एक नीचे जो आपका रॉक मटेरियल है जो बीनीथ द क्रस्ट है उसके द्वारा क्या है, एक तरीके से कंपनसेट किया गया है, एक तरी-, उसका क्या है बैलेंस आउट किया गया है ताकि जो मैकेनिकल स्टेबिलिटी है उससे रिलीफ मिल सके, ठीक है। ये था डटन की जो थ्योरी थी जिसके अनुसार उन्होंने इस पूरी टर्म को, इस पूरे बैलेंस को आइसोस्टेसी का नाम दिया, ठीक है। अब नीचे चलते हैं एंडोजेनस फोर्स के बारे में थोड़े से हम एग्जाम्पल्स देखेंगे। तो सडन फोर्स कौन कौन से है? एंडोजेनस फोर्स आपके अर्थक्वेक की वजह से जो आता है, वॉल्केनो की वजह से जो आता है, लैंडस्लाइड की वजह से आता है, ठीक है। अब कंजेंशियल बिल्डिंग forces दो तरीके के होते हैं, एक अपवर्ड होता है, अपवर्ड फोर्स, और एक डाउनवर्ड लगता है कंजेंशियल बिल्डिंग फोर्स, ठीक है। फिर आता है माउंटेन बिल्डिंग फोर्स, ये कौन कौन से? स्ट्रेस हो गया, ठीक है। फिर आपका स्ट्रेस क्या क्या चीज़ें आपको स्ट्रेस की वजह से किस किस तरीके का इफेक्ट आता है, फॉल्ट्स आते हैं, क्रैक्स होते हैं, ठीक है। अब क्या आता है कोआर्कटेशन, इसकी वजह से क्या होता है आपका फोल्डिंग और कन्वोल्यूशन का इफेक्ट आता है, किसकी वजह से? कोआर्कटेशन की वजह से। कोआर्कटेशन या स्ट्रेस ये किस तरीके का फोर्स है? माउंटेन बिल्डिंग फोर्स है। आपका upward force, downward, downward force किसका एग्जाम्पल है? कंटिनेंटल, कॉन्टिनेंटल बिल्डिंग फोर्स का एग्जाम्पल है। सडन फोर्स के एग्जाम्पल कौन कौन से आपके? अर्थक्वेक है, वॉल्केनो है और लैंडस्लाइड है। अब अर्थक्वेक, वॉल्केनो, लैंडस्लाइड जो है कॉन्टिनेंटल बिल्डिंग फ्लोर्स या क्रैक्स है, फॉल्ट्स है, फोल्डिंग है, ये सारे के सारे किन forces के एग्जाम्पल हैं? तो ये एंडोजेनस फोर्स के एग्जाम्पल हैं, ठीक है। आपका जो अर्थक्वेक है, वॉल्केनो है, लैंडस्लाइड है, क्या ये तो सडन है, सडन forces है, ठीक है। पर लॉन्ग टर्म ऑपरेशन का जो एग्जाम्पल है या फिर लंबे समय के ब-, वजह से जो आपके जो है इफेक्ट आता है वो क्या है? आपका फॉल्ट्स है, फोल्डिंग्स है, ये सारे एग्जाम्पल आपके लॉन्ग टर्म ऑपरेशन फोर्स के एग्जाम्पल हैं, ठीक है। ये था आपका बेसिक बेसिक जो है आपका एंडोजेनस फोर्स के बारे में। डिटेल में हम नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे। I hope आपको आज का सेशन समझ में आया होगा। कोई भी डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अभी तक अगर आपने चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कीजिए, बेल बटन को प्रेस करना ना भूलिए। Thank you so much for watching.